नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Kunal technical solution पर। दोस्तों कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि आप जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, आज जो है हमारे सामने दो लैपटॉप रखे हुए हैं और आज का हमारा टॉपिक ये होने वाला है कि अगर हमें अपने लैपटॉप के अंदर में Windows 10 इंस्टॉल करनी है या Windows 10 को डालना है, मतलब Windows 10 को यूज़ करना है, तो हम लोग हम लोगों को जो है मिनिमम क्या रिक्वायरमेंट अपने लैपटॉप में चाहिए होती है जिससे हम अपने पुराने लैपटॉप के अंदर में Windows 10 जो है बहुत ही आसानी से यूज़ कर सके और उससे पहले जो है इंस्टॉल कर सके। दोस्तों मेरे सामने दो लैपटॉप रखे हुए हैं, एक है डेल पैंतीस बयालीस, ये है I three का फोर्थ जनरेशन, एक है हमारा Lenovo ThinkPad i five second generation, L चार सौ बीस का ये लैपटॉप है। दोस्तों इन दोनों के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि मैंने क्या क्या चीज़ें मतलब जो है इंस्टॉल की है जिससे जो है मैंने इन दोनों के अंदर जो है Windows 10 को डाल दिया है। हो सकता है आपके पास बहुत पुराना लैपटॉप भी हो, जैसे dual core, core two duo, क्या आप उसके अंदर भी Windows 10 चला सकते हैं? बिल्कुल दोस्तों, आप बिल्कुल चला सकते हैं उसमें भी Windows 10। उसके लिए भी मैं आपको बताऊंगा कि मिनिमम रिक्वायरमेंट आपको क्या रखनी चाहिए जिससे जो है आप बहुत स्मूथली जो है Windows 10 यूज़ कर सकते हैं। और I three I five में तो आप यूज़ कर ही सकते हैं क्योंकि मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है Windows 10 की I three ही होती है। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या करना पड़ेगा। हम मान के चलते हैं सबसे पहले आपका पुराना लैपटॉप है डुअल कोर का। डुअल कोर के लैपटॉप में आपको क्या करना चाहिए? दोस्तों डुअल कोर के लैपटॉप में आप एक काम कर सकते हैं, आप जो है उसके अंदर दो दो जी बी की दो रैम लगा सकते हैं, दो G B D D R two और दो G B D D R two, क्योंकि उसमें डी डी आर टू की रैम लगती है। टोटल चार जी बी की आप रैम कर लीजिए उसके अंदर में दो दो जी बी की दो रैम लगा के, और साथ में जो है एक आप एक सौ अट्ठाईस जी बी की एस एस डी लगा सकते हैं, दो सौ छप्पन की भी लगा सकते हैं, पाँच सौ बारह की भी लगा सकते हैं, जितनी आपको रिक्वायरमेंट हो आप उस हिसाब से लगा लीजिए। बाकी आप मेरे से पूछेंगे तो मैं आपको बताऊंगा दो सौ छप्पन जी बी की एस एस डी लगा लेना ज़्यादा बढ़िया है। आप जो है डुअल कोर या core two duo, core two duo को भी साथ में जोड़ लेते हैं, कोर टू ड्यू भी बिल्कुल सेम ही है, बट कोर टू ड्यू को मैं इसलिए साथ में नहीं जोड़ रहा क्योंकि कई लैपटॉप में जो है डी डी आर थ्री की रैम भी लग जाती है। ठीक है, मैं अभी आपको बताता हूँ किस तरीके से। तो अभी डुअल कोर की बात करते हैं। डुअल कोर के अंदर में डी डी आर टू की रैम में चार दो दो जी बी की दो रैम करके चार जी बी हो गई, दो सौ छप्पन की एक एस एस डी डाल दी, तो उसमें जो है आप Windows 10 बहुत ही आसानी से यूज़ कर सकते हैं, बहुत बढ़िया आपकी जो है उसके अंदर Windows 10 चलेगी। उसके बाद करते हैं कोर टू ड्यू के लैपटॉप की। कोर टू ड्यू का हो सकता है आपके पास लैपटॉप होगा, कोर टू ड्यू के लैपटॉप में अगर डी डी आर टू की रैम है तो, तो मैंने आपको सिंपल बताई दिया, जैसे डुअल कोर में आपने किया दो दो जी बी की डी डी आर टू की रैम लगा लीजिए, चार जी बी टोटल हो जाएगी, दो जी बी की रैम, दो जी बी की रैम, और साथ में दो सौ छप्पन जी बी की एस एस डी लगा लीजिए। तो D D R two core two duo laptop में तो आपका इस तरीके से काम चल जाएगा। बट अगर आपका डी डी आर थ्री के अंदर में है कोर टू ड्यू का लैपटॉप, तो आपको क्या करना चाहिए, डी डी आर थ्री की एक रैम लेनी चाहिए चार जी बी की, दूसरी भी चार जी बी की रैम लेनी चाहिए, टोटल जो है उसके अंदर में आठ जी बी की रैम कर सकते हैं।
चार जी बी की एक रैम परचेस करी डी डी आर थ्री की, चार जी बी एक, एक परचेस करी, एक एक स्लॉट में दोनों को लगा दिया, टोटल आठ जी बी रैम कर ली। साथ में दो सौ छप्पन की मिनिमम एस एस डी लगा लीजिए, आपकी जो है Windows 10 जो है बहुत बढ़िया चलेगी फोर टू ड्यू के लैपटॉप में भी। अगर डी डी आर टू है तो ठीक है, अगर मान लीजिए डी डी आर थ्री है तो बहुत ही बढ़िया, मैक्सिमम आठ जी बी की रैम जो है आप कर सकते हैं और साथ में जो है दो सौ छप्पन जी बी की एस एस डी लगाकर Windows 10 जो है बहुत स्मूथली आप यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम I three laptop की। अब I three, I five, I seven तीनों को हम इकट्ठा जोड़ लेते हैं, ठीक है। मिनिमम जो रिक्वायरमेंट आपको चाहिए होती है, आप फर्स्ट जनरेशन के सी पी यू के अंदर भी Windows 10 यूज़ कर सकते हैं अगर आपका I three, I five और आई सेवन है। बाकी तो आप जितने मर्जी आगे तक के प्रोसेसर में यूज़ कर लीजिए, Windows 10 कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। मिनिमम आपको चाहिए I three का फर्स्ट जनरेशन, आई फाइव का फर्स्ट जनरेशन और आई सेवन का फर्स्ट जनरेशन। इसके अंदर में दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, आप जो है मैक्सिमम सोलह जी बी तक की रैम लगा सकते हैं। आठ जी बी की रैम एक ले लीजिए डी डी आर थ्री की और आठ जी बी की रैम एक ले लीजिए डी डी आर थ्री की। एक स्लॉट में आठ जी बी लगाया, दूसरे स्लॉट में आठ जी बी लगाया, टोटल सोलह जी बी कर ली। उसके अंदर में भी आप जो है दो सौ छप्पन जी बी की एक एस एस डी लगा सकते हैं, साटा वाली एस एस डी लगेगी तीनों के अंदर में, भले आप कोई भी ले लीजिए I three, I five, I seven, भले डुअल कोर ले लीजिए या फोर टू टू ले लीजिए, सबके अंदर में जो है आपका और जो है साटा एस एस डी ही लगेगी। और मिनिमम जो है दो सौ छप्पन डाल लेंगे तो वो बहुत ही बढ़िया रहती है, क्योंकि उसमें आपकी विंडो भी Installation हो जाएगी और बाद में आप उसमें डेटा वगैरह भी बहुत आराम से रख सकते हैं। हार्ड डिस्क आपको साथ में लगाने की इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी, ठीक है। तो आपने सोलह जी बी की रैम कर ली, आठ आठ जी बी की दो लगाकर दो सौ छप्पन जी बी की एक एस एस डी लगा ली और उसमें जो है Windows 10 को इंस्टॉल कर लिया। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया आपकी Windows 10 चलने वाली है। तो इस तरीके से मैंने आपको बता दिया, आपके पास डुअल कोर हो, कोर टू ड्यू हो, I three हो, आई फाइव हो, आई सेवन हो, मिनिमम क्या रिक्वायरमेंट है Windows 10 यूज़ करने की। और आप इस तरीके से जो है आप अपने किसी भी लैपटॉप के अंदर में सिर्फ रैम और एस एस डी लगाकर बहुत ही आसानी से अपने लैपटॉप में Windows 10 को जो है इंस्टॉल करके बहुत ही स्मूथली यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में जो लोग परेशान रहते हैं कि अभी तक जो है हम अपने लैपटॉप के अंदर में विंडो एक्सपी, Windows 7 यूज़ कर रहे हैं, हम अपने लैपटॉप में जो है Windows 10 यूज़ करना चाहते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि आप लोग जो है मिनिमम कौन सी रिक्वायरमेंट पूरी करके आप जो अपने लैपटॉप में Windows 10 को इंस्टॉल कर सकते हैं और साथ में जो है बहुत ही स्मूथली उसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।